जाहिन साथियों आप सभी को PBR Study YouTube चैनल पर स्वागर थे तो साथियों आज हम लोग English पढ़ने वाले हैं हम लोग समझेंगे कि English का ओडिजिन कहां तुवा तो दम बिल्कुल basic से समझाएंगे आपको बस आपको सुरु से ले करके आन तक देखना होगा और first of all आपको यह जो सेसन है अपने दोस्तों का साथ इसको सेर कर देना होगा तो पहले हम लोग समझते हैं English होता क्या है तो देखिए यहां पर ठीक है साथियों हम लोग लिखते हैं English first of all English देखों English हमने बहुत बार तुना है कि साथियों English क्या होता है लेंग्विज होता है होता है कि कैसाथ ओ इंग्लीज क्या लेंग्विज है आप मुझे बताना हम लोग पढ़ते कि यह हैं English में grammar ठाफियर्द कि मुझे बताना जब इंग्लीज बना होगा शुरु पर में सिरु पर में स्थरु इसका हुए हुआ होगा эту बना होगा., toutes नहीं करें और स्वाट हैं एक रवात्य उपैंडों आ तो किस नने कि के डवरा बोला यहाँ, आपके क्या से एक पाथ हों और सकते दों मैं कुछिए हुगी क्या था लैंग्वेज था अब लैंग्वेज साथ यो बोला जाता है मुझे बताना लैंग्वेज जब बोलते हो तो उसमें कुछ ना कुछ गल्टी करते हो क्या करते हो साथ यो गल्टिया करते हो और उसी गल्टी को सुधारने के लिए क्या लाया गया ग्रामर क्या लाया ग कि उख इसी को सुधार करने के लिए भीक कि लाया गया जिसका नाम है अब देखो यह जो लैंग्वेज होता है लैंग्वेज बनता कहां से मैं जानना चाहता हूं जो लैंग्वेज है इंगलिस एक लेंग्वेज है कि लेंग्वेज बनता कैसे साथियों मुझे ये जानना है ये को साथियों लेंग्वेज यानि कि भासा तुम कुछ भी प्रनॉंस करते हो यहां एक भॉकल कोर्ड होता है देखो सरीर मानों के पास और गिप्टेट एक चीज है भगवान के दिय कि ले खी आर्चिज iniीं रुटेगर में जो कुछ भी निकलते है कि जनुछ पर जो कुछ भी निकले गया उक्तों नह ke जुक cognitive करिए जैसे मूला इंग्लीज में ही ले इंग्लीज क्या हो गया में लमाण है उसी तरह ही किया हुआ एक इंग्लीज लेंग्वज का फाफ हाट वहिता इसी तरहे दिन्ग्वSch कЕТ अंग्लीज हा घर आ, वाग्वज आstep करें बुक किसे नहीं, तुम बुक में बहुत सार कुछ परह होगे, बैं बुक का सारे चीजों का डिपनेशन में रहां करके दिखाऊंगा, एरर बहुत हैं बुकों में, बट आपको फॉलो करना पड़ेगा, बारी किसी बात को सुनना पड़ेगा, मैंने का लेंग्वज क्या है? साउंड से बना हुए, ठीक है साथी, क्या साथी हो साउंड से, मैं साथी हो, डिफिनिशन उपनी सा नहीं लिखवाता हूँ, बस ठीगर और डाइग्राम और मेरी बातों को ध्यान सो सुनना, ठीक है, साउंड, अब जो इंग्लिस जो लेंग्वेज है ना, इसको हिंदी से करना, अगर जब लोग बहुत बरा बलंडर हो जाएगा, ठीक है साथी, बहुत बढ़ तारे लोग, इंग्लिस को क्या करते है, हिंदी से रिलेट करते, जो की वहां पर बलंडर कर जाते हैं, आपको आगे बता हूंगा, कैसे बलंडर करेंगे, ठीक है, यह साउंड तो, इं आप पढ़े हो, आप जब पढ़े होगे हिंडी में स्वर्बेंजन, पढ़े पना साथ ही हो, स्वर्बेंजन पढ़े हो ना, देखो, स्वर्बेंजन पढ़े हो, के से क्या होता है, का होता है, आक्ता, के से क्या होता है, का होता है, इसे तरह इल से क्या होता है, ला होता है, के से क्या होता है, का होता है, ल से क्या होता है, ल होता है, और एम से क्या होता है साथियो, मा होता है, बातों को समझना के से जब का होता है, ल से ल होता है, मुझे बताना कलम के स्पेलिंग के ल एम क्यों नहीं होता है, सोचना जरा गौर से, आप साथियो सोचना गौर से क्य जो कि यह सांद का निफेंट है, एक सांद मीलेगा है। इसलिए सांद केतने होता है? 34 है, ठीक अचा है, हमने अचाभ पहले, English क्या है? Languages है, Languages, लाइव प्रोडुक्त है कुछ भी बोलते हो he ग्रेक्स टुर गुझ निखालते हो और सांट के इंकली खोगा घ्रीक घ्रीफ फर्म में होगा एप लाकिन फर्म में होगा जयापनिज में होगा यह मतर तो इसको और प्रियास करेंगे तो बहुत माजा आएगा साथ ही हो अतलब के रोना इस सेशन को दोखेंगे अपको इंगलिस जो है पुरा बेसिक से उठा पाऊगा बेसिक से इंगलिस कहता है अब देखो यहां पम सब्सक्राइब करेंगे जो साउंड है ना साउंड कहा से न अब देखो नेक बता दूब तारे इंच्छकट जन होते कहा है अलफा बेट में एस लगा देते हैं जैसे ही आप अलफा बेट में एस लगा दियें इस लगा दिये हैं इस इसका मतलब होए चेल होजाएगा, आलफाबेट में जैसे ही S लगाएगे, इसका मतलब होजाता है भासा, एक चीज को वर्ड को धियान देना होगा, तब आप सीख पाओगे, अगर एक चीज को धियान नहीं दोगे, बहुत बड़ी, इंगलीस समझ लो साथी, इंगलीस है, बहुत असान है, बस इसे को डिलेट करने आना चेलिए, तो हम यहाँ पर अलफाबेट को S नहीं लगाएगे, सिर्फ आलफाबेट होगा, और अलफाबेट मतलब होता है साथी वो बर्न मल, 26 लेटर, the group of 26 लेटर is called अलफाबेट, अब इस लेटरों के सम्मूख को क्या कहते हैं, अलफाबेट करते हैं, साथ हो डिफिनेशन थुद से में जो बोल रहा हो, सुनके लिख रहना, मैं लिखवाओंगा तो फिर ज्यादा टाइमिंग हो जाएगा, ठीक है, अब समझना, अलफाबेट क्या बज़ 26 लेटर को क्या बलते हैं, अलफाबेट, अब देखो, इ होते हैं, अनिस, यह उनिस क्या होते हैं, अपको कॉंसानेंट होते हैं, क्या होते हैं, क्या होते हैं, क्या होते हैं, पाच क्या होते हैं, वाविल होते हैं, और दो होते हैं, सेमिवल, और सेमिवल, दो कौन-कौन होते हैं, तो समझो, एक होता है आपका डेबलू, और एक हो ओजना पड़ेगा ये जो डेवललू ये ल कीडिया बना ये जोटवल्हद राकी डेवलियू इसे क्या बनाया इसमें आता है आपका साथ यू समझना है, इसमें आता है आपका A, E, I, O, और U, और जो बाकी बच गए ना वो 19 में आजा है, ठीक है, देखो, 19 तो 21 पाच 26, यानि कि 26, तो 26 में होता है, इसका पनेंसियाशन करेगो 26 होता है, बात समझना, जो बाकी रिष्ट बच गए, यान जो इसके अलावा, इन दोनों के अलावा, पाच दू, साथ के बात, जो बच गए, वो सारे क्या हो जाएंगे, आप साथ यू आते हम, इन सभी को मिला करके, तो दीख नहीं रहा हूँ, मैं थोरा इसको उपर कर दू, आ जाएं, ये जो सेमी भावेल, देखो, ये जो सेमी एक लेटर के इस हा, इभी के लेटर के ईसा है, यानि, कहीं नहीं हमें ये समझ में आरहा है, कि लेटरों को जोर जोर करकी, एक वोर्ड का तयार हो रहे है, क्या है एक это word है, और जोर पहल सब्सक्राण मतलब है तब कहना का मतलब मेरा यह हो रहा है कहना का लेटर को हम लोग जोड देंगे एक वर्ड बन जाएगा इसके एक डिफिनिशन दिखला है ना तब the meaningful arrangement of letter is called word मतलब अक्छारों का एक बढ़िया सा मिलापन क्या कहलाता है word कहलाता है मतलब उसका मतलब इनी के लिए और स्ट्रक्चर भी सही हो बढ़िया तरीका से लिखा जाए वो वर्ड कहनाता है यह साथियों हम लग कह सकते हैं तो meaningful arrangement of letter is called word लिकरो फटा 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 नोट डाम करो अभी लेटरों का सम्मुँ बोला हूं तो मुझे बताना o o o e P n इसको what बोल सकते है क्या what बोल सकते है नहीं बोल सकते चों नहीं बोल सकते स्क्राइब ऐसमें गोफिन लेकर झाक्ता हैसे किव alloraतना से देखेश्च जो नरेकर को shoddy प्ससे अ करें ने करें इसे किन लेने के कोछिज चीज आता है कि अब देखो बहुत सारे भच्छे के दिमाग में धार क्या एक लेटर का वर्ड बन सकता है फिल्कुल बन सकता है जैसे एक वह आई आया अपने वाड है तो एक लेटर का भी वर्ड बन सकता थीक अब आते हैं साथु हम लोग बात करातें तरह आई सपी वॉर्ड के बाद बात करें अब ल In हमारा तरह जो अब करा है। यह smallest unit of English grammar के दो सबस्ते छोटे काई क्या होता है लेटर होता है कैसे होता है इसके थोड़ी से जो बच्चिय होंगा 12th level के तो हमारे सिनियर देख रहेंगे ऐसे तो ही basic सबके लिए है जो 12th level के होंगे वो पढ़े होंगे पहले साथ रहता है 12th में electrostatics इसमें हम लोग सिखते है एक atom होता है atom के तरफ क्या होता है एक चाव तरफ क्या ना चाता है electron electron क्या होता है सबसे छोटी ही काई होती है उसी तरह यह जो English language के बाद जो लेटर फॉर्म हो तरह English grammar में सबसी छोटी काई होती है ठीक है बहुत साथ लोग आलफाबट बलते लिए कि आलफाबट को नहीं बोल सकते है क्योंकि आलफाबट ग्रूप आपदल लेकर है ठीक है इसे आप लेटर ही मान करते चलेंगे लेटर सबसे चोटी काई है ठीक है चलिए अब हम लोग बात करेंगे sentence के पास आएं संटेंस के बढ़िया तरीके सा समझने की प्रयास करेंग तो फटा-फटी से रब कर लेते हैं और वेट कीजिए कुछ मिनिट और तक आगे हम लोग हम बात कर रहा है कि sentence को हम लोग समझेंगे देखो यह सी मैंने लिखा sentence क्या लिखा sentence में अब्जेक्ट होता है यही होता है और अब्जेक्ट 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 जिसका मतलब होता है अब देखाव कॉंपलीमेंट में ल आई मतलगा देने उसका मतलब कुछ और हो जाता है तो अबजेक्ट क्या होता है यह सारी सीजिया में डिसक्रस करेंगे ठीक है अब भर्व क्या होता है एक एक्षण वर्ड है इसके बार में भी हम चार्चा करेंगे क्योंकि इसकी एक बहुत लार्ज लार्ज क्लासे सब्सक्राइब लगबग 6-7 क्लासे इसमें दो त्यम लगी जाएंगे साथि यह सब्जेक्ट बताने में अब जिक्ट पर कहरें पूरी बोर्जेक्ट में भाड़्यू में हम लीइव अब पर सब्सक्राइब हम इसमें कुछ और बताना चाहते हैं को बलेट करके अब्जेक्ट में कि इसको फैल बाड़ा करने कोशिश को रहें कि एक संटेंस दो संटेंस तीन से चार संटेंस नहीं कि हम क्या बनाते हैं बुक में एक पारा गराफ बनता है त्यानि कि कह सकते हैं कि इसको अच्छा का समर्ण बोल सकते हैं अब मैंने समझ गये पैराग्राफ को मिला दे हम पाराग्राफ को बहुत सारा पैराग्राफ मिला दे क्या बन जाता है शाथि देखेंगा बुक में एक पोयम बन जाती है है नोसे ऐस्टोरी बन जाती है अब मेरी थेहने का सब्द्द को सबको रिलेट करते चलना अगर निखिऊ लिए करना शिज़ाना तो बहुत असान है जब मैंने सेंटेंस को सबको कंबाइन किया पगराफ बना में पाडाग्राफ को क्या करो कंबाइन करो ये पगरफ दो पगरफ झीनीख चार पगरफ ऐसे हैं क्या करू मैं सबकोсонन करो क्या बन जाता है Detroit या पोएम बन जाता है दम बात नहीं भने। तेक है इस्टोरी या पोयम बन जाते हैं अब मैं स्टोरी या पोयम को ख्लेक कर लो और उसे एक निर्वान कर दो क्या हो जाता है वो हो जाता है कि नहींस लोगता है सथा उप इनके सवाट जाता है इन उसा लिए योगता है दो रडोह नाई में उसां क्ुछ कहते हैं और सथात खाट कि एयो च्छ tribunal क महीश को आगे करने अग्याई जो कि आपके इंगलीस की धारनाव को यानि की सोच को बिलकुल ब्रेक करके रख देगा तो आपकर यह नाउन नाउन पढ़े होना बहुत तरो लो के तदे कि नाउन नीज नेमिंग वड्ड नाउन इज एबरिधिंग मुझे एवरिधिंग जब मैंने पढ़ा साना मैं सही ब तरो आपके बिलकुल बतार हो यह साथ हो आप सब कुछ हट के पढ़ होगे इंगलिस ग्रामर प्रैक्टिकल इंग्लिस ग्रामर पढ़े हो तैतना जो साथ हो अधन कनेक्ट करके पढ़ने वाला इज पढ़ो ठीक है बस सबर रखो अब कुछ सिखाते चले अभी कुछ एग इंग्जाम्पल दे रहा हो क्या आपन इसको कभी सोचा इसको गौर किया है अगर किया होगा तो मुझे कम 편्ट करके बताना हूँआ थेंग कर्यों एक्जाम्पल आपके सामने लगे मैंने आपको एक्जाम्पल लिखाओ वहो सारे बूक में इसे मेरे एक इग्जामपल है, I am, MR, इख अब मुझे बताना क्याज़े मुने लिखा, I is the ninth number in one alphabet अब बहुल सारे बच्चे की दिमाग में रहेंगे सार मैने तो आज तक सार साथ हूँ आई के साथ पीज लगते देखा यह नहीं बहुल सार बच्चे कू दिमाग में पाई वड़ की लगें सकता चाले में का तो लग जाएगा कैसे में लगेगा दगेगा अंटेट परसंट पिखो लग जाएगा किसी भी यानि कि दोखना आप शूरात चाप्तिर में लिखा होता है है कोड़ीं काटेगरी यह अनल्हें पार शुत में जितने मीज़ाइब धार भाटा जाता है ना कि देख करके बहुत सारे इसे लिखे और इरोर होता है और मेडिक लिखेशन होते चला जाता है यहां पर समझ लाई करे किसे लगेगा समसे हिए पर बारी समोझ में सब्राइब के इन소 हो साबग हो नताम होजर यह ऑड विख लिक अ यह कह रहा है कि I is the ninth number in one alphabet, one alphabet, यानि कि A से लेकर कि Z तक जो alphabet होता है, तो नववा नमर आई होता है, तो बोलो साथ ही जो नववा नमर जो रिप्रेजेंट कर रहा है को है, यह नाउन हुआ की नहीं हुआ, मुझे बताना है, कहा पी यह अभी यह नाउन क्या था, I क्या था, यह रージस्टर यह है यह नाउन होले है, है यह तो नौन होले है, कह समाजना नववा नमर, नववा नंबर क्या है? नाउन नम्मर क्या है, आई आता है, परक nesse थो अब कराने, यह खोरो, एगामस्पल शोग आपको नहीं हमना ही पर लिपान संट को आई के भागा किन्हीं सब्सक्राइब एक जग्सकता है we are time Miriam किया है कि प्रो नवण है अब बताने आंपक्य वह concept इसके बातों को ध्यान देना होगा, तो यह आई पर्मान मी हो सकता है, नान मी हो सकता है, उसके पहंसन के बेस्ट पर काम कैसा करें इस पर डिसाइड करेंगा। आप आते हैं साथियों एक और एक्जामपल ले लेते हैं, जैसे एक्जामपल, एक्जामपल लेखते जाना आपके मतलब मन में अदब मुझे आ जाएगा, इसर मैने अभी तक वो चीज बढ़ा था, वो चीज ऐसे कैसे हो सकता है, जैसे आप बताना, वाक, वाक क्या है, आप पढ़ते होगे, क्वाक सर और वाक सर साथ Alexandburg, वार्भ होता बताए, छोड़ो, इन जी फरम वाला किया होता है, साथ.- भार्व, है भार्भ होता है, क्वार्भ होता है, ठीक होटалась से इंवज रस निसमें लाइन बता है, जैसमें लाए़घहि!! तो आप बताौनगों साथा ह क्या आता है category has green equality अब मुझे बताना यहां पे देखना किं आप कि सब्गूर required मुझे बताने क्षिवल में बार्थ क्रिंजी यह कमेंंट के बताना यह बर है में इस को सपीन चोड़कर आपक वh तो कैसे भर्व है, और यह भर्व नहीं है, तो फिर एक्चुरी है क्या है, मुझे बताना, आप सबसे मैं पूचा बहुत सार एक्जामपल है मेरे माइन में वह तारा है, मतलब भर्व ते बहुत टायम दग जाए है, बट अभी मुझे सिर्फ यही बताना है, कि यह भर्व है वह सिर्फ और सिर्फ नाउन होगा, यह कंसेट भी करके जा रहा हूँ, कि मन नहीं था, कल के बीडियो में आपने इंग कंसेट क्लियर कर रहा हूँ, आप भी भी जब भी होंगे, वह नाउन ही होंगे, इसके अलावगा कोई और नहीं हो सकता है, कैसे प्रूप कर देता हू सबजेक्ट नाउन होता है, आपके अपके लिए प्रूप नाउन होता है, आपके एक अउडियो मांग की इंग आपार मेख़ें, आपके यी इन्फिनिटीवी होता है ठीक है जुशा इनाउन टो और टॉक्ष उता है तो इसक अगए और बता ना Cem सब घरिए आपके लिए मैं आपके लिए अपके लिए आपके ँद्या कार देता हूं चिल्प अर उस को अरु जुम्हानीं उसमें भाहन हमारे शूडेंट हूंगे वोगर यह लिए वहasse return δεν μπορεί ना के साथ ही आपको ये भी बात को पूरा कर जाते हैं, आपको ये वे भाद को रख जाते हैं, चींजेबल लुपात हैं, यह जानी कि आम लोग बोल सकते हैं, चींजेबल लुबं अदर पार्ट्स अफ This definition. यह जो भ्यांच तो के दूप्ण स्कम्मि leg में यानि कि उसके में कुछ ने कुछ बदलाग परके उसको हम सब्जेक्स में रख लेंगे अब देखो मुझे सम्धान आपकी कंसित किलर करता हूँ नाउन को रोखे हो कि एत इसमें कोई दिखा नहीं है पर नाउन किसके बदली मुझ करता है मुझे बता ना आपके बतलारा नाउन की बदला रहा है नाउन लगte करते है ये क्या होते है infinitive, infinitive को 2 प्लास धीवन को बोलते है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं साथिए? vanbeerbial noun, बोलते है, और इसका मतलब होता है, और noun के जैसा भरद में काम करें, या भरद रहेगा, जो मुझे भरद रहेगा, बड़ नाउन का काम कैसा करेगा? भरबील का मतलब भर रहेगा वाथ है तो वाथ है तो होग है रहेगा पच काम किसा करेगा I say भर्ब और अबजेक्ट या कॉम्पलिमेंट जो संटेंस दिन्निरमान होता है, उसी को हम लोग नावन खुज होता है, जो इसको फर्स्ट पार्ट रोला है, यानि कि लिए इसे भी भार्ब वियाल लांड बलते हैं कि भार्ब तो रहेगा बट एक्ट करेगा ना उनिके जाय सा अब देखो थे थे इसे मैं समझाने के निकर आटा हूं आटो थे किंग ते जल्चेंजेबल फॉर्म अब देखो अब पर्टे हो अनिस्ट क्या है अपका तो अनिस यह क्या बन जाता है शाथियो नाव जेख़ेगों करांग। जो होता है Tommyלקhone से बनता है और sounds क्या चीजाते चांट हैं तो हमारा 82 तक जो later होते है yaitu यायनि कुच जिसे ALPHA बेच बोलते हैं कोग Comoda मकलते चांद जो कुछ própria गुलते हैं तो इंग्लिस लेंग्यूज करल लाता है हिंदी लेंगे नक हम लोगे सिखा था पिछले एक लास्च की ब तो जरे मजबूत होती ना तक पेर क्या होता है जब इसकी जरे मजबूत होती ने तक पेर के आंधी आतुप्वान के मतलब प्रॉष्चन के लिए कैसा भी आउना आप साथ याद रहना इसके लिए इंप्रॉटेंट है तक होना यह जो मैं ग्राहता हूंगा इसके आगे कि मैं नहीं हो सकता इस रूल सारे जो अप्लिकेबल हो सकते लेकिन हाँ चिक टूल तक जितने इसके अंडर में आते वह सारे कुस्ष्ण आपके बनाओगा यह मेरा अपसे वादा ठीक है हम लोग और शिकाता हूं इसके लेगोई लेगोज के लागोज कर ताव अगे श्यूंड कहां से हम लोकर निकल गर आता है यह जल्दी बताओ जल्दी बताओ 26 letter को क्या बोलते हैं Rio 26 बिटेट गूलते आप देखे और kan Pathaker आप वंच्छीम के मिला था हुर्थ माला को सीखाऊंग पूसी कि इसे गोरे गोरे को देलों गहे तो क्या होता है ऐसा ऐसे मिल करकी माला बनता थे तो वर्णों को ऐसे आसे मिला मिला करकी समों व gi 26 लेटर उसी पर वर्ण माला कहते हैं, तो ऐसा से कंसेट बताऊंगे आपको किस जाओगे, मतलब सीखना कि आपको मन भी ना होना तब भी सीख जाओगे, तो आफा बेट हुआ, अब इस 26 लेटर में हम पुछ ऐसे काम करें, इनमें 26 लेटर जो थे, यह देखिए, यह देखि पिछले से क्लास। और उवा तया जो थे बना थे, हम लोग और से चन connect कि कहा नहें था, बारस बैखिए, लोग पीछले से बड़ी में चुक्वन आखिए, यह सारे क्लास की बाता में था कोई वर्ड मुझे कमेंट करके बताओ साथ यो कमेंट कर देना मुझे इसा कोई भी वर्ड दिखिजा है जो विदाउट भावेल हो वही नहीं सकता है क्योंकि यह आपको मैंने बताया थाना 44 सांड होते यह चीज बाते बताया थाना आपको जब भी कोई लिखो वहां भावेल आएगा ही आएगा ऐसा कोई वर्ड नहीं लगता है है हमने किस बहुत तर बच्चे कंफूजन में थे इस तर आप मुझे बता दो था जल्दी से की मैं कैसे पता रहूँगा आप इस तरीके से ए बीसी देजू मैं लिख लेना और फटाक सुन देखो बविल कोई होते देखो ऐसे लाना टीर कुन और ऐसे कर देना और ऐसे करक और बविल से होते हैं है है जो मिदो यह बशाइबन चनबं अए मनबोटे देखो साथ हो और इसे कणी मां बिल्द कर दो अरे विजन और यहा बढाते हैं है क्या पूझे मी और यह सीज सहुनâte log ृत निटेज इस टुके यह उज algorithm शीमें है मैं आहन्या शार्छा कि मैंने पहुच चुके है content 걍े तहम वहां से अपनी क्लास हुचा करेंगे अर्दर आगे भराने की पेस्स करेंगे तो थी наст चजिए फैंक कर लो थुराइब करो जो फुराइब करो रवान करनो questo बड़ीत काव FIFA सा बता सकता हूए यह चीछ नोट पिछे करके नोट करने दो नोट कर लिए होगे मुझे आशा है आज आज आख देखो हमने बताया आपको कि संटेंस तक हम लोग आज चुक रिखे संटेंस वाले चीजे हम लोग ने पिछले क्लास में पीस कर चुपा ठीक है अब हम लोग समासे कि संटेंस तिक है को अबजेक्ट होता है अब्जेक्ट होता है या या कंपलीमेंट होता है कि अब्जेक्ट भार्थ या आपजेक्ट या कंप्लीम के पिनों को चीजों होता है तेले लगाना उप्जा देना वहां आपिक मरती है देख संजोंगे, हमने कहा कि sentence के साथ कि हम लोग समझेंगे, कैसे कि sentence actually, जो sentence में सब्सक्राइब कौन होता है, कि कौन होता है, फिर आपका वर्व कौन होता है, कम्द्लिमेंट को था, कैसे समझाँगे sentence का मैं firmation संधा रहा हूँ और ये जो definition तरीका शिक्क हो गई कि निका कोसटेश करो दिखिए कोशी समझो अब सन्टेंस के कभी भी लिखते होगे। नेंटेंज का जब और भी कभी भी लिखते हो गए। ठीक है, याद रखना. नहां पर केस नमर फर्स्ट लिखना यानि की तरीका नमर पहला. लिट्क सफरी़ के पहल का जमाल दुसार का तरीका जमाल का देख पहल का तरीग मेत तरीका समझ भूँ यत Latung शब्सर तरीकहास पर उस अप 나오ं अनुको प्रॉड के और आथ लिखते हो 시omet merch समझों वर्ड ही तो होते हैं, वर्डो को ऐसा वर्ड का सम्मूह होना चाहिए, इसका बढ़ियासा मतलब निकले, इसका सही होना चाहिए, और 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 इसका सही होना चाहिए, पहला वाला वर्ड होता है तो आपका क्या होता है साथी हो पबजेक्ट समझना यहां पर केस्टू में जब आता है यहां पर यहां पर वर्ड होता है वह आपका क्या होता है साथी हो वर्ड होता है होता है object या complement ठीक है पजना object या complement कि अब हम लग केस टू अराइज कर रहे हैं कि फॉटा-फोटा लिखने ही प्रियास करूँगा ताथी इसमें अढ़ दाए इसमें लगा है अब जो में बिता होता है इसमें हां लिख दू तो यहां लिख दूटा होगा यहां भी कुछ ना कुछ साथियो वर्ड होगा और तिसरा वाला में कुछ होगा है यह दो वर्ड का संटेंस माल रहो होगा जिसे एक बहुत आरा वर्ड का संटेंस था एक ऐसा भी पाट आया केस थी राइस किया कि यहां ना वर्ड था यहां भी नहीं था यहां था वी तो भी जाएगा यह पालमेसान समझने के तो आपको बढ़िया तरिके से मेरे बातों को सुनना परेगा कभी समझ पाओगे नहीं तो यह आपको लगएगा क्या है से परहाँ है कुछ ही यह आर तुस बताया है जो लोजिक कुछ नहीं समझा रहा है क्या लिख़ भारव अपर समझना पर हें यह अज़ै लिख्ते हो क्या होता है फिर वर्डी होता है ना एक वर्ड वर्ड होता है दू वर्ड तीन वर्ड चार पाच winners stay फिर वर्ड वी तो हें तो पहला जो वर्ड हो थनसात है आपको सब्जेक्ट होता है, जो आप बनाते हों, फिर दूसरा जो होता है, भर्व होता है, भर्व होता है, भर्व में भर्व हो सकता है, में भर्व हो सकता है, लिंकिंग भर्व को जेकिव होता है, ट्रांजेटिव उन ट्रांजेटिव उन ट्रांजेटिव उन ट्रांजेट और तो दुसरा बतर से भर्भ मानतें, इसरा आपने देखा होगा एक ही वर्ड का होगा जाहना बलते हैं, Go, Sit Down, Head Down, बलते हैं, Go here, एक ही वर्ड में लग रहा है, जैसे बलते है, Stand Up, Stand Up, तो इसब क्या है, इकवर्य के संटेंई, के संटेंश का काम कर रहा है, केश ने ने सबजबें किस थार्ज केश स्थल्ड cabos मुझे भर्व सब्यका क्यूं था हां भी भर्व now पयुद है और यहां भी भर्व यहां भी पर र्भ झेख a किरिया हमें कि दिखाई दüर याहां भी तर्वन में जी केस्टू당 केंसी किशắc被 क किम आंब श lives वो फटाफट निखाए दर तो मुझे कुछ अनुवान लगा पारें कोई भी संटेंस भर्भ जरूरी नहीं है हम लोग बोल सकते ना है वो सकते ना मन से अपने एक इक सब्सक्राइब से ला सकते हैं खीक है ना हम तोच भी नहीं सकते कि वो संटेंस भो सकता है था उप्च्रों की बिना सब्जेक्ट के निर्मान करना मुश्किल ही ना मुम्किन है तो मैंने जो वर्ड वलाता है, stand up, stand up क्या है, वर्भ है, वर्भ है, ठीक है, मैं आप सबके कमेंट देख पाला, जो चीज आपको नहीं सुमाज मारों, ठीक है, चलिए लिए, यहां पे आपके, क्या हम ने समझा कि वर्भ सब में जरूरी होना चाहिए, अब मुझे एक दिमा करो, इसको टाइगराम बनाओ, अब एक चीज बात करते रखना, अपने स्नोट्स बनाने यह कुछित करना, बात युद में तो पीडियुद में तो पीडियुद दूँगा, आप TBR study का जो ओफिशियल टेलिग्राम से जोइन कर लेना, वहां पीडियुद में पीडियुद यह जो चीज में कंसेट बता रहा हूं ना, कंसेट यह चीज इन बीडियुद नहीं हो सकता ना, पीडियुद में, कंसेट चीज वाले हैं, जो मैं बोल्ड आओ, उन सबको नोट डाउन करते चलें, क्योंकि आपके काम हैंगे, जब मैं इसकी जब क्वेस्टिन कराऊंगा, मैं किस बुक से कराऊंगा, वह भी लिख लो फटा फटा फटा, मैं बता रहता हूं, बिहार से होगो, UP से होगो, UP से होगो, UP, MP, जरकांड, या राजस्तम, किसी बोर से होगो, वहां पे एक बुक चलती है, डिल्ली से भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वहां पे एक ब करवाँगा, लेकिन जुनियर में 100% करवाँगा, क्योंकि जुनियर में 100% करवाँगा, तब आपकी बेस मदबूत होंगे, तो Oxford junior English grammar होता है, वह करवाँगा, और इसकी मतलब वह करने के बाद, आपकी English में ऐसे करवाँगा, ऐसे, बढ़िया तरीका से पहोगे तब, यह कर करते हैं कि subject के बिना sentence बन सकता है यह नहीं, यह चीजे में आपको बताने के प्रयास कर रहा हूँ, इस तरह मिटा लूँ, फिर आपको बताता हूँ, इस तरह मिटा लूँ, tweet करना, right? हमने बात किया था कि sentence में, क्या subject के बिना sentence के हमें इम्याजिन कर सकते हैं, बताना मैंने अभी रॉब कर लिया, ठीक है, मैं जाना चाहता हूँ, कि sentence बिना subject की बन सकती है, यह नहीं, आप मुझे बहुँज़ कमज़ बताओ, मैं 20 second के समय दर रहा हूँ, सब पही बता दो, आप जितनी दिमाग है, तो दिमाग करके पावर जो है, आप लगा दो इसमें, लगा दो मैं देख रहा हूँ, आप सब्सक्राइब कर दो, आप सब्सक्राइब करो, आप करो, बता दो मुझे बिना subject के sentence सकता है, आप को अब तो आपके बोला, I stand up, यह पर सब्सक्राइब क मैं आपकी बातों से एगरी हूँ साथियो, तेखी, बताओ यहाँ पर किया बिना subject के sentence क्या दिमान पॉसिबल है, आप महीं बताओ, बताओ बताओ साथियो, आप बताता हूँ, कभी भी नहीं, आप पुछोगे, कि इस पॉसिबल तो फॉर्म एस संटेंस, और मेक नहीं, सं बताओ संजो, कि मतलब यहाँ पर क्या लागा होगे, फॉर्म लागा होगा होगे, ठीक है, इस सक पॉसिबल तो फॉर्म एस संटेंस, ब्लाओ सब्जेक्टों साथियो, तो मेरे अंसर में वह इस साथियो, नहीं आखियो, संब्जेक्ट होना जरूरी है, जब कोई भी बैं तो वही चीज यहां पर है, जो यहां पर है ना, जहां पर सब्जिक है आप नहीं देख पाड़ हो, लेकिन देखो को कैसे मैं बताता हूं, तो देखे बोलते हैं, इसको समझने से पर आपको पर समाना चाहिए, जिसे मैं हूं, मैं बोल रहा हूं, पर समत्ता हएं, तो कन दो मैं आपको, पर समझता है, मैं आपको, ना, इसे में करका ह्ण है, क्यों को ना करता हैं? कैंप है त्ट इसन काम करता क्या काम थैए वह समय होता है और हम बातों को सुनता है वहrist है जैसे हम थास्ट पर्फन हूं, अप मेरी देख़ए हो, और सुन्द धिहान ुखाकर ती कि आ उड़ियां आ अपवेंगू सब्सक्नी अपर्फन में नियुक्ति आप्या हूजेए कि नियुक्ति बारे भातंपेंगें आप बातों को सुन्ड़े होगा उन्हें की जो बोल्ड ही है हो लेडी उक्या बातों सूंडे तो Second Person के बात हुआ हुआ थर्ड परसन और जो बोल्ड ही थी फो लेडी तो हमने जैसे बोला, a stand up, तो कोई नो कोई व्यक्ति हमारे सामने खारा होगा, अभी तो उसका हमना order कुछ बोला होगा, इससे बोलते है, imperative sentence, इसको बोलते है, imperative sentence, बात याद रखना, तो हमने सामने कोई खारा होगा, जिसने कि तुम पर रो, तो हमने काई बच्चे stand up हो यहां पर चीप हुआ हुआ रहता है, तो हम नहीं दिखाई देंगे, हम भै छीप लेगे लेकिन काम करेंगे काई साइ इस यहां नहीं पढ़ने देंगे तो हम यहां हैं लेकिन काम कर देंगे तो इसको क्या गोलते साथ है इलिप्सी चया है इलिप्सीस का मतलब होता है सब्दों का लोपान ज़्यानी कि हीदन एलिमेंट कॉन था यू कि यू कि क्या होता आपका second person को अब ही बताया क्या होता है इमप्डरी इंपरेटीव संटेंस क्या बहुते हैं और आपका फिर्सट ओटा है और अबजेक्ट होता है एक कंपलिमेंट साफ का फर्स पर्म और अबजेक्ट होता है इसे द गो दियर क्या है है अब कि अबजेक्ट करा करना गो किया भीवन का फर्स्टाव मैं इसमाजना अद एक कि मुझे दिमाग में आ गया भीवन यको साथ हुँ मैं अभी आपको संझाने के लिए बता रहा हूं भीवन भीटू पाइदेवे देखा जाए इंग्लिस गावमर कोने सार बात मैना जाए एक कहानी इसके पीछ ल इसके लिए गिया जी विवन भीटू विथरी होता है तो सारे गिरामनिस में इसको दिये दिरे कोपीपेस्ट करते करते इसको लिखा गया थाकि बच्चे को आसान हूं लेकिं आप मुझे बताना गाउं में किसी व्यकती के पास तीन या चार लरकें होते हैं तो कहीं ये कह तो करनेक्ट करके शिखोगे ना तो बहुत मज़ा भी आएगा और बढ़े का चीजी भी पाऊगे हमने कहा ही गाव में किसी की बेटा होता है तो प्रोल दर्गार हुनका क्या उपलते होंगे बेटा वहां इधर आऊ यहां जाओ नहीं बोलते हुए जब लरका का कुछ ना सब्सक्राइब करने के लिए आपको असान बनाने के लिए साथ यह सब लाया गिया जो भीवन होता है इसको बलते है प्रिजेंट क्या बलते हैं साथ हो प्रिजेंट जो भीटू होता है इसे पास्ट पार्टिसिपल बढ़ा जाता है चलो यहां कर देखं़ जो भीफड होता है इसे बलते हैं प्रिजेंट पार्टिसिपल थे के जिर्टू होता है जो यह डिय वाला तो पता है क्या बलते हैं यहां पराचव यहां पर समाज है इसको बलते हैं मौर्फ लॉजिकल और आई इसमें एस लगा होता है ठिक है अब से क्या बोलोंग आप अपकम के क्या हां आम होता है बता दो जो अब से आप गटी नहीं पड़ना बस जनकार जी और खो लेकिन आप जाओगे ना अभी भी भी ब्रति के का पास ये बोल दो गाना प्रिजियन्ट पास्ट तो गलत कर देंगे आपको पता है आप गलत साथीत करेंगे थाइंगे यह चीज होता ही निए कि पढ़ा भी नी तो उनको मई को कि तुम गलत हो लेकिन तुम जनकारी के लिए जब 12 करने के बाद graduation तो थोड़ा सूप पर जाओगे तो ये चीजी मिलेंगा पढ़ने की है, बुक में है लेकिन उस लेवल की बुक पढ़े होगा तो मिलेगा संटेंस के पास इनके स्राइच होते हैं कि एक में होता है subject, verb, subject, vog, subject, word, subject, word, should, word, okay, सभी को को कर देख पा रहा हूं, जल जली कमेंट करते हो, सभी को कर देख हो, कि यहां पहल मेद कर करेंगे संटेंस के टाइप आज बता रहो नेयो अभ्रिट थकस्पका हिएंपने इतनी गल्तियां पढ़े थी हुच scor दिमार के रहो मेर रहो कि कि एब उठींस को बताने में सभी का कमेंट देखोंगा अब शभी का कमें तेंट अच्छे प्रोफेशनल टूसल प्राइब लेकिन आप दी करते हो कि मुझे कमेंट करना मैं देखूंगा सबका आप संटेंस का टाइप बताना संटेंस कितने प्रकार को होते हैं कि आप लोग अच्छे नीगेटिव होता है अच्छा दियु वह सबस्ता अच्छा एब इस अच्छे करना करें भी लिए शुट यह जितने चोटे मोटे चुब करकार थे जबुक है उनको फजब तरहिए एगी होंगेटिव नेगेटिव गेटिव कुटूस कि निनमें इसको प्रैकर करके दिखाऊगा प्रूब कर डिखाऊब करके अन्य कर दखाऊएं पर शुष का एक क्या यह निगेटिव ओतायएं यह आप अब गया विस्मिलिव और फिसमेटिव होता है पूजिटी बहुता अब से अब भच्छी अवें आपको मैं आपको मैं आपको बात मैं काटूगा नहीं सब्सक्राइब करें लेकिन मुझे बताना संटेंज की यह होता है पहले बताओ मुझे कमेंट करो आप से कमेंट के वेट कर रहा हूं मैं ठीक है मुझे बताओ तो लिए टाइप सीय होता है पहले यह यह आतरेटिव होता है यह अज प्रकार आतरेटिव होता है नेगेटिव होता है और और आपको गई सब्सक्राइब ना ! बताओ मुझे, मुझे... खटगया पटए फटद मेया रपति, ना रणो कोड़ो, कि व्हाइब न रदो। यह थे This Type of Sentence है, मुझे पतादो though, मुझे मुझे जानना है साथिवकव आपकीशी ग मैं करता हूँ ती text टेड़ ne करहा है, मैं कुमना मैं कुमना य। तैपस अब संटेन्स नहीं होता है means नहीं होता है अब आप नेए पर आय हो मुझे बताने माले are इसकी प्रवब करूँ गदो ने साथवेट करो वेट सब्सक्राइब करो नाट क्यों है लोग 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 इंग्लिस बहुत ऑक्षे आते हैं सब इनी साथ से बोलने, सब को इनी साथ से समझते हैं, लेकिन इस पर जरुरूरत यह है, लेकिन इस पर प्रिंटिंग ना हो, यह से कलर ना चाड़े, यह मार्केट में नहीं बीचेगा, बेकार माल है, वेस्टेज हो जाए, उसी तरह, जिसे कमपनी से कलम लिकलता है, इसके इसको पनी होना चाहिए, उसी तरह हमको काम हिये करना ना, आपको सिर्फ पोलिस लगाना पर इस आता है, लेकिन थोड़ा सा आपको पोलिस कर देंगे ना तो आप बेहतर कर पाऊ, समझना, इसने बात कि assertive, negative, interrogative, positive, affirmative, affirmative, objective and acclimatory, अपने इसको बोला किया, इस type of sentence है, बहुत इस type of sentence की साथ ही हो, बहुत है, समझने के प्रयास करना, इस type of sentence में पहले आता है, simple, अब कुछ दिमाग लरका का फुला होगा, simple होता है, सारका क्या होता है, बताओ, जल्ली से मुझे कमेंट करके बताओ, तुरा मैं क्या होता है, simple होता है, दूसरा बताओ, जल्ली से मैं व सब्सक्राइब करना यह क्यों गलत था रिवेट करना और किसरा होता कम्प्लेक्स अब देखो यह मैंने कहा कि टाइप संटेंस नहीं होते इसी पर चार चाप पूरी क्लास्म करेंगा में जैसे मैंने एक संटेंस लिखाई यहां पर दिखाई दे रहा है आजा जैसे मैंने संटेंस लिखाई कि जामपल ले लो अब देखो यह संटेंस नेगेटिव है राम आम नहीं खाता है राम आम नहीं खाता है आज भाव लिखाई डाम पर देखो भाव देखो तेनसे मैंने संटेंस बोलोंगा अलेदों या किया था मेरा एक K selective Phytaadi मैं बेचा था यानि कि मेरा एक नेगेटिवी वीचार था नेचर था यानि समाइट में बोलाकिकथ जुद्भी होती हुवरा की सौभव को दिखाई देर है तो मिस्की नगेटिटिटिटे ना नगेटिटे ना तो इसका नाकरात्मक वाला नेचर मतले लागस को और दो ना तो प्राकर्ति प्राकिर्टिटी यानी जो God-gipte चीज रहए तो जो है ना इसको पर जेंट कर रहे हैं गेटिटिव फॉरम में इसके मैं लिख दूँगा इस क्या कि आप्ट है अब अब इतीन होते हैं आप यह क्या करें उसको इसको घटा एर सकते हैं तेre अर अदर रहा हो क्या चल्ट कर科 ऊप्रजैन कि अचछा रहा है तंहां के डायप नहीं होता है सबस्ट करते हैं लेकिन आपको काम करना पर लेगा लिखना हो यह तो घी आप लिखेंटी खार में इसको नुट डाउन करो यहां तक ठीक है और एक जामपल है एक कर लेना नेचर यहां चाहुत कि अब मुझे बताना जब दादा जी रहते हैं और पापा जी रहते हैं तो उसमें बड़े कौन होते हैं दादा जी होते हैं उसी तरह संटेंस बड़ा होता है कि समझना यहां जाना है तो पहले यहां पहुशना परेगा जनार्ख यानि कि मुझे संटेंस पढ़ने से पहले मुझे क्लोज आघं़ आना चाहिए जानी कि उप वाकिया चाहिए समझोग तो आप इसके नोड़न करो खिट? मैं यहां ता बताना चलोगा क्लोज क्योंकि आपको इस लेबल पहुचने के लिए पर इस लेबल से गुजागना पड़ेगा अचली आये पर ले हम वाग के समझने से क्योंकि मैं एक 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 में बता दूगा ना आपको वह समझी में पाया वे सारे कैसे समझा दिये तो आपको बिलकुल सुरू से लाटे चलोगा सारे चीज़ सुरू से ही बताऊंगा ताकि ऐसा कुछ नहीं बताऊंगा जो आपको इसी चिखने से बंचित के कोई चीज जिखाऊंगों जो आपके लिए स्क्वेंस हो दम बढ़िया सब अजेक्ते रहना ठीक है रंटेंस पढ़ने से परे हम लोग क्लॉज की और चलेंगे तो बने रहो अजाए अच्छा अच्छा लाए इमोजी बेज़ दो भाई लाल चेहरे पेसे देखा दो साकि मुझा अच्छा लाग यह नोग केह बात कियें कि सर संटेंस समझने से पहले हमें क्या समझना हो चलाउज को समझना हो कि ये एंट आज एंट पार सुने को अधार बढ़ा अरेक प्लाज अचा चापकर आप बहुत सरे बुंदे को तमझने ही नहीं आता है बढ़िया से समझोगे बहुत आसान है यहीं समझने के प्रयास तरह गोना जटील है ना वजने सब्टों फिर कितना जटील है तो इसको ब वचिसेने लिओपाता है। देख लेना खोंगा उपवाक। उपवाक उपवाक काहता हकी कालीटिछ बताहने रास्टपिता जो बरा होता है कि परधानमंत्री में जो जब करते होता हुआ है जो एकिसम tren कर लो परधा इसमाल कर सब्सक्रामंत्री होता है Driving, was looking up offоч किसे कहते हैं इसे कहते हिए तो इसे कमेंट प्रकाद की देग रहां कर दो सब्देयर के रहता ही रहता है और भर्द भी रहता है तो सब्जेक्ट और प्रस भर्द के मिलान को अजी मानी वाता वाताराब ही बढ़ए नुम नहीं बग को ड़ीया तर的话 समझ जाओग एक सबिशेक्ट और्हलं के मिलन को आ कंmosherac10 सबंजेट और भर्व जोप मिल जाएगा ना यानिदा आप ज़ीं जाएं Seattle लॉज नंग के फिर गणे से आप अब आप्जीन फ़ार्थ कि नी पुलाउज गएंड अब देखो फिलाज कितनी परकार के थे हैं अब मुझे कमेंट का एंढागें, बता हो झेल सेली बता हैं, जो मेन क्लोज होता है इसी को बहुत सार लोग इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडे जो मेन होता है किसी से परमिसन लेता है कोई चीज करने के लिए नहीं लेता है ना घर में अगर तुम्हारे बड़े भाया हो तो वही जो चीज से परमिसन लेता है क्योंकि वो मेन है जो मेन होता है कुछते ही परमिसन काम कर लेता है तो और तो कुछ नहीं कुछ जरूत ही नह नष्छास मिनिन ऌोता है इसके पास नि tief Tech click what — इसके पास complete मानिइंग हो था है इसके पास complete मानिंग होता है इसको यह प्तो पुछना पड़ता है इसको किशना केसी सहारा लेना पड़ता है इस थो अच्छारा है, इस अच्छारा है, यह किसमें किसे आस्तरी तरह आता है, जैसे समझ, पर ग्जाम्पल से समझें, यह वाला पार्ट वतार लिया हूँ, इसे में थरा रब कर दूए, आगा तो इसे रब करूँ, तो बढ़िया सा बता पाँगा, में बाद करें ओक में कमंपलीट मेन होता है सबब्सक्राइब केन प्रस के पास या होता है Incomplete लिए, हिसाय नहीं बें नहीं दय कर शार एंप लिए कलाज क्लाज केळी अपने में दो क्लाज दोब परकार काहिसे kupिता है में कलाज के पौरा अदिकार होता इस के पुरा अधिकारी होता है शोपिता बचारा सहारे यहादा लेगा किसी ने किसे सहारा लेगा अब आजवा मेन क्लोज पे मेन क्लोज के कुछ एक्जामपल देखिए हूँ जैस्तिक राम गोच गोच टू पठना कितetaan के राम पतना जाता है की आपको कहें कुछ ऐसा लग्रा है पिसका और इसका इसका कंप्लीट मेन इंगधे हैं इसकत अ कंप्लीट मेन यह समझ कर कंप्लीट मेनिं हैं पटना चाता है अपी जिप एक और संथेस लिखता हूँ, एक और संथेस लिखना हूं, If Haa If You Join My Class If You Join my Class अब देखों, यहाँ पर मैंने लिखा, If You Join my Class जैति आप मेने Class तो आप यह करते हो, तो मैं अंदर सुबाला रहा होगा कि किया भाग क्या होगा अगर ने क्लास वांदरी तो क्या होगा, यहां पर यह कंप्लेट मेनिंग नहीं रिप्रजेंट कर रहा है, लेकिन यह वाला पास है, जो पास में रिप्रजेंट कर रहा है, यह कंप्लेट मेनिंग को रिप्रजेंट कर रहा है, लेकिन यहां पर इस ज्वाइन मेरे क्लास विभ७ॉ विभॉ मैण freakin नहीं कहने का मतलब है क्या लाँ हुआ था कहने उचेँ ठाँ बलुट रहा इसको किसी डूर्ड को ज्रूत स्वा एक सबूर मेंनिग करा है और जो आपका क्या बोलता सॉबर्ण के पास complete meaning नहीं होता है यह चीज़ हम लोगों नहीं हम पर समझा है sentence कितने परकार के होता है sentence कितने परकार के होता है तिन परकार के हमने बताए था पहला आपका होता है तुरा होता है आपका compound compound और तीसरा हमने बताया था आपका complex हमने चर्टा किये था पिछले क्लास में contains क्या होता है धीन परकार क्या होता है simple compound complex ठीक है साथ यो समझ पा रहे हो ना इस बातों की याद रखे ना खिक है तो अब हम समझेंगे कि simple क्या होता है compound क्या होता है complex क्या होता है इन सारे जीजों को मैं बता रहूँ technical team था वह वाला figure लगा दीजिए आपके technical team लगा रहे है वेट कर लो भाई थोरा सा वेट कर लो येस तर लगा दीजिए थोरा वह वाला figure बंजे को देख सकते हैं येस आगी आपके सांदेजिए निखाई दे रहा होगा आपको साथी हो देखाई दे रहा होगा आपको देखे यहां पर लिखाई देरा होगा आपको सिंपल सेंटेंस आथी हो देखे आपको दिखाई देरा होगा सिंपल सेंटेंस में लिखा है जिस वाक्यों में केवल एक में कलॉज हो क्या हो जिस वाक्यों में केवल एक मेंन कलॉज हो इसे समझने के प्रयास करना पड़ेगा आपको साथ ही धेख लिए ना तुक्सकर आपको बतवाएंगे ठीक वाट काई सै होगा ठीक है चलो कि और आजाओ किया जिस संटेंस में क्यबल एक में में क्लोज हो इक में क्लोज हो इसे सिंपल संटेंस कहते है में क्लोज मैंने क्लोज पर है था क्लोज दो परकार का होता है कौन-कौन होता है मैंने बताया था आपको एक होता है में क्लोज एक होता है स्वाडिनेट क्लोज आप देखें विरू वह बहुत अच्छी तरिका सिख दो सिम्पल होता है इसको में किलोज होता है इसका फिर समझ पाओगे दैसमें न है क्या हो लिखा उड़ल इसका कमप्लीट में नहीं हो यह कि सब 일ôiल्स क्तेल्स करते हैं यहां पर सारे चीजे आज में फिगर के जरी बताओंगा सारे चीजे आपको slide लगे हुए मिलेंगे और slides आपको अच्छे तरह से note कर पाऊगा क्यों कि लिखने में टाइम ज्यादा लगते हैं इससे टेकनिकल टीम भी यहां पर आपको support करने की ठीक है इसका मतलब बताओ वाइक इमंदार लरका है और देखो फिसका क्या मतलब यह हो с एक क्या मतलब क्या होतास इसका मेनिंग क्विए यह इसे में आपको बोलेंगे और इसमें मुन एक बहुते Recognize पिर स्लाइड देखलो, स्लाइड तो फटा-फटा आप क्या करना? नोट दाउन कर लेना, जो पह आपके स्कीन पर स्लाइड लगे हैं देखलो, यहाँ पर इंग्लिश लिखवा है, इंग्लिश भाई ससी पटेल अब इंग्जम्प्ने लगे हैं उससु में किवल 1 में कवल यहाँ निख बंद देख़ो इधर इधर नहां पर बता दे आपको हां फिर एक और लगा कि I am teaching you मैं तुम्हें पढ़ाता हूं I am teaching you यह दो एक्जाम्पल थे ठीक है अब हम लोग इसको अब करवाते हैं इसको हैड है थीजिए हम अपना आते हैं बात पे आप आप करेंगा आप निम यह साथ की कि मिए कि मैं और या don क्पॉंड कभिंगा निया कि आ यह समझने के लिए आपको आपको समझने के लिए इस की दू कर चाहिए तो दो तिन चीजी आना चुना ne यह ना चाहे, जो बंदा चाही पिया होगा, वो कंपाउंड समझ जाएगा, और जो बच्का शिकंजी पिया होगा, शिकंजी किस-किस में पिया अभी तक होता हुजी, अठीज बाई, बाई 2 रिप गिलास देते हैं, वो सादा पानी और उसके साथ वो मिलाक रेते हैं, वो 10 झाहां, तो जो कंपाउंड सिखना होगा, आपको छोदा से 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 करने पेइगा, उसके सद्वर से कंपाउंड मी पिज्यादा नहीं होता है, वो 2 में कराऊज काई, क्या है दो मेन कलाउज आ जाते हैं किया होगा हुए इस में नचाहरो रिखते हैं इसमें गांड हो गहाँ दिखाते रहरा हूं नयुम्त को नेक Sacramento को के बताऊंगा आप साथ को है ख़या है ना खळा नोड़न को al IJOC में समझेंगे compound technology क्योंकि सारे कि मैं लिखूंगा ना इस कादर तैनल रगठा tuna रहा हूँ लिखवाना नहीं चाहते हैं, क्योंकि लिखवाना नहीं चाहते हैं, मुझे पता है, सम्झो, कंपाउंड के एक्जाम्पल देखो, कंपाउंड के क्या करेंगा हम लब, इक्जाम्पल करेंगा, जैसे, जैसे ले लो, I am teaching, I am teaching you, I am teaching you, and, and, ठिखे, you are, I am teaching you, and you are playing, मैं तुम खेल रहा हूं, and you are playing, तुम खेल रहा हूं, यह जो and है, के बाद भी यह क्या है, मेन क्लोज है, मेन क्लोज 1 ले लिजी, और यहां दिख्यों, यहां के रहा हैं यहां मेन क्लोज 2 है, यहां पर दो मेन कलोज है क्या है यहां पर थो मेन कलोज है मैंने बताया कि जहां पर दो मेन कलोज हो उसे कंपाउंड कहते हैं तया भी कंबिट मेन्ग है I am teaching you, मैं तेम्हें पढ़ा रहा हूं And you are playing, तुम खेल रहा हूं, थिम खेल दे थाण रहा हूं परेगा इसे, तो वेट कर लो फुरा साथ, एक और संटेंस, संटेंस के सब नोट करते चलना है, ठीक है साथी, एक और संटेंस बतवार दू अपको, बने रहो हो मेरे साथ, बस दखो साथ यो, जो चीज आप अब दस सालों में नहीं सिख पाए होना, एक क्लास में नहीं सिख क्या नहीं स्सक्राइब नहीं सिख जाओंगा और मैं अपको हंडीट परफेंस, साथ दूंपर दूंख अड़ नहीं सिख जाना है, सब्सक्राइब कहा चाहता है, उह कि खाएघक घजांपल दिया कि I am teaching you, you are playing, मैं तुम पथा रहा हूँ, तुम खेल रहा हो, चलो, एक और एक और एक जामपल ले लो मेरे से, एक और एक जामपल लेलो, क्या? ले लो प्विग्यृृृ। थोड़ीृ। प्वेड़ृृ। आझेकुए आझेकुएंडृ। wenn नरहा हुँ रहुते हैं। तुम रहा हुडुते हो… उ unfamiliar नहीं बॉते हो… क्योंको देश्वा रहा हुआ। दूश्षयू। प्र अब यहां से हो दो मेन कलॉज वह तो उस वाले संट जो दो मेन कलॉज सेंटेंस में अपने गौड किया होगा इन दोनों मेरे क्रोल के कुछ ना को जोडने के लिए वार रिश किया है जैसे मैंने आइंड के उच किया था अब एक और एक जांपल देख लो ताकि किलियर हो पहे एक और एक जांपल देखो जैसे मैंने यहां पर लिखा I teach me I'll teach I'll teach I'll teach but what you love मैं पढ़ाता हूँ लेकिन आप फस्ते हो देखो I teach मैं पढ़ाता हूँ but you love अब यहां पर कुछ चीज़े मुझे लिकल के आ रहे हैं क्या यहां से एक यहां तक तक मेन कलोज झती है कि March ताना कह certa की स्चाव यहां से पिश्वें सटमें पन हो अचिब जेखो कि कुछा कांपाउफ कर और यहां मेन कलोज भजह तो मेन कलोज और जिस पीरिए में में वह तक से कुछ आए मुझे एक concept यहां से clear होके आता है क्या clear होके आता है इस वर्ट में fanboys मैं लिख दे रहा हूं इस यहां पर दिखाई देगा ना इस वर्ट में F A N P O Y S इस sentence में fanboys से दो मेन को जो रहा हूं इस sentence में fanboys की अविसकता परह हूं sentence को जोडने के लिए इस वर्ट में compound होते राम बान तरीका बता दिया इस sentence में fanboys A A N B O Y S इस fanboys क्या होते हैं मैं कमें आपका आना चाहिए मैं कमेंन सबकी देख रहा हूं साची आपर कमेंन सबकी आ रही है सबकी कमेंन देख रहा हूं जुरा हूआ हो वोज से जो sentence जुरा हूआ हो उसको तो compound कहेंगे साथियो बताव मुझी तो कि ना compound कहेंगे अभी नहीं समझ पाय तो समझो उससे भी नहीं समझ पाय तो समझो तो एक और समझो देखित तरका तो ऐसा कलाज लेलो तो ओ गो ऑब इसा मेसा कलाज लेलो जव लेजक तो अपना apna कंपपिलीट मेनीं चो इसका अपना you completely मेनीं हो और व्रव्र जोनों को जोर के q 75 अफ सांट्ये बना देते हैं उस्सी को तूप थो कंपांड कहते हैं कंपांड थो साइंस on इभी अपलाई करो नौ में गौलॉज को एक साथ जोड देंगे अब जो कंपाउंड तोह आभी भी नहीं सम्झेना आप समझो चाए बनाने वारा तरीका से यह सब्सक्राइक तरीका है समझो चाहे में क्या-क्या मिलाते हूँ आजाओ, मैं बताता हूँ, चाह किस-किस को आता है बनाने, पिछो में मिठाता हूँ, संटेंज की विवालत बहुत ज़्यादा जबेचे के अज़ाओ तुम लोगों को थोड़ा बहतर बताता हूँ मैं क nähra था मैं बनाना किस-किस को आता है, छाय किस-किस में ची आöttए समझें, जिस जिसको बनाने आता होगा, वो compound sentence स्थुठीओं में दिखिए जाएगा, कैसे, जब चया बनाते हो तो चया मेंक्ट टालतो हो, बताते हो चलर, आपके कमधिक में देख रहा हूं, चया नाते हो, तो वहां पर आपके जो जोग परता है, शुबर, इके, पिर क्या जोग पड़ता है टी लिफ यानि कि चाय पती घलीओ इस प्रिक्या जोग पड़ता है जिंजर अदरक भी खाने वाले होंगे वहां पड़ता है जिंजर की पिर क्या बहुत सारे बच्चें कहें एन वातर क्यों नहीं मिला व जोगे अब मुझे बताना अम मुझे बताना जब यह बनकर एक प्याला में आ जाते है प्याला है और यहां से निकल दे जब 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 प्याला से आप चाय पीते हो तो नदे क्या के मिला यहां पर मैंने प्याला जोगर डिए जिंजर भी डाला वाटर बीडाला और इससब को खोलाकर कि कुछ देर यह कशैंट कि मैंने क्या बनाए चाय किया है चाय किया बनाया देखें इलिए रिवह हुझे पर दोड़े गड़े अंगर आपनी अपनी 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 अलग सवाद देता है ऐसा लिए कि चिनी इधर चला जाता है उसका सवाद इधर तो अपनी अलग अंदाज है तो उसी तरह वो दो कंपांड कहते दो मेन कलोज को जो रदो अपांड हो जाएंगे तो मज़ गये होगे बहुत अच्छा लरकियो आप समझ गये होगे ठीक है फिर से यहां पर देख लो आपके स्कीन पर टेक्निकल माद लगा देंगे तरह आप अपर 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 लिखा दीजियो देखि दो मेन कलोज हो करते हैं ते यहां पर लिख ग्जामपल भी कियां तुम खेल देखिया हो चन्व थो Có οποि लिखा रहो है ।स Izeti निदू से शियक और लिखा ओगा अठिक कट्ड़ आखा ऋ अधिया और तुम और कियलते हो यहां पता रहरा होगे तब तुम ट्रीकू इतने महिना से बाता है तो हम प्रतर से सीखे ही होगा ठीक है तब आज हम मर चलते हैं अपने तिसरे जो हमारा है क्या है कंप्लेक्स इसरा पहला हम सिंपल सिखे कंपांड सिखे अब तिसरा हम कंप्लेक्स की और बढ़ेने की परियास करेंगे क्योंकि मुझे आपको नहीं है क्योंकि मुझे हैं कि मुझे रचाना नहीं है कि मैं तरेमांद के में द्थाइण करते हैं मुझे सब्सक्राइब करेंगे क्या क्या बात करेंगे कंप्लेक्स में क्या होता है ना कि एक मेन कुलोज होता है मेन कुलोज होता है और क्या होता है कं फिर समथनेंगे से एक मेन कुलोज होगा सब होगा और उसमें कंप्लेक्स तैन्स क्रि Sanskrit समझतें संग्यों सब्सक्राइब को मैं इस में थानवल्ज होता क्या है? मैंने भूल गया बता ना तो F A N P O Y S देखो, F का मतलब होता है FOR A का मतलब होता है AND ठीके, N का मतलब होता है NOR B का मतलब होता है BUT ठीके, O का मतलब होता है OR Y का मतलब होता है YET और S का मतलब होता है SU एक मतलब फोर एक मतलब इसे एंड इन से नौर बी सब्सक्राइब और वाइसे येट इस तू इन वर्ड से आपका संतेंस जुरा हुआ हो तो याद रखना वह नाइंटी नाइन परसेंट कंपाउंडियों या कुछ ऐसे केसे होते हैं लेकिन मांन के चलो 9900 नहीं कहा सकता है कि इंगलिस लेंगेट है और लेंग वेटी में क्या हो जाता है कोई ही मता सकता है तो 99% के चलना जो इन वर्डों से संटेंस जो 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 कमपाउंड कही होते हैं, ठीक कमपाउंड ही होते हैं एक देशी तरह का सिज्जेक्ट चलो कमपाउंड भाई इतने बढ़े तरीके से पुरे उख्री को खोज़र नहीं समझे होगे अपने मिन मोत बहुत अचक्कार सरफ थे अचछाना के सिखा लूटियुनै कने मेनको समझे most, स्विच आप कंपलेक्स को भी समझना बहुत बाइक हो गवर तरीक से थी मैंने काँ मैंने काम कंपलेक्स में क्या होगा एक मेन कretched में है को preparations कि शिमीं लगाकर वे Friday करtes artery दिए लगाए लेसे में क्रैस्ट है है मैं एक मेन क्रैस्ट है करें गरी एक में पाकी लगा दिया है जीक को पर राखिば जा पी लाओज एक क्रैस्ट केसा हम्हीं मेनिक नहीं, if you join my class, जदि तुम मेरे class join करते हो, जदि तुम मेरे class join करते हो, इसका complete मेनिक नहीं है, लेकिन इन दोनों को एक साथ लिख दिया, if you will learn English, if you join my class, तुम मेरे class join करते हो, तो इसकी लेकिन हो, अखिते हो, हमेरे class join करते हो, जिब ऑफ ली नहीं हो, जोच्छाए को मेनिक सेम झ SOUND यां पे लिखआ हो, जिस वाकिय मेन करने हो यह ऐक सिर्ख डिक sailing करते हो पर देखो इन सब के अलावा मैं ऐसा तरीका समझा रहा हूँ कि आपको ना इस चीज को देखना परेगा और किसी और चीज को देखना परेगा ठीक है आपको मैं ऐसा तरीका बता रहा हूं को बहुत मजा जाएगा इन सब के पिछे में एक और तरीका ऐसा बता दू आपको कि जो उसको सीखने के बाद आपको क्या होगा कि आप इसे में रब करता हूं कि अब सब करता हूं कि अब सब कर दो सबी साथियो सबी साथियो कमेंट कर दो वाउ दो प्यूंकों अपने कर दो आपसा इमोजी भागव शार बेड़ दो कर दो कि अब सुन कर दो कि अथिया आप इसा तरका संतेंज को देख के पहचाल कौई यह यह पाठ का हिस्ता है यह सिंपल का है संतेंश एक कंपाउंड का है सरजी एक मजसी बताता हम देखो आप सभाणन तरीका संचो कि वेसा संचेंज जो ग्यावल एक में क्लोज हो दिसमें क्याव एक में में क्लोज हो वह werk क्या कहलाता है साथी ओ इस दूसरा बात रुखो जो सलंटेंस अ-फ-बी ओ-वाई-इस जुरा हो तो क्या हो जुरा हो वो क्या कहलाएगा साथियो आपका क्या तरह तरह बात रहें जो आपका क्या है अब और तक कै दो कि किसा और अलावे जो बाखी किसी और से जुड़ा हो, कि बाखी और वड से क्या हो, जुड़ा हो, क्या बोलते हैं साथियो, उसी को क्या बोलते हैं साथियो, आपको हम do में एक कालोज हो में कालोज यहलेगा आई इंत वौर इम्हाए इंत सभारान का लाज तो इससे संटेंज जो फैन वाइज से जुड़ा हुआ हो उससे कंपाउंड कहेंगे ऑट यह थे अलावा पुन और वर्थ से जुड़ जायागा तो क्या भूलेंगे तो यह थी हमारी छोटी से आपको बताने की तृप अब इसके अलावी थी नहीं समझें स्मझाने के लिए सुमजना अपको बहुत जल्दी समझा होगे एक और अधिसी तर्का समझोगे संझेंग को कि लाश्ट होगा क्योंकि मैंने शर्ष बताने के लिए पूरी यूटीब पर खोज लेना इस तरह से चार पार साथ बताने नहीं बताएंगा ठीक है यह बात याद रखना है जो मैंने अभी तक मैंने जो 2-3 सालों मैं मतलब 4 सालों से जो कुछी पढ़ा हूं तारे चीजी इसमें इंविल्ड कर दिया हूं ठीक है साथियो और यह संटेंस सबसे बेस तरीका जो अब लास्ट हम बता हूंगा ना पूरे खोज के देखना अगेले रहते हो किसी से कुछ मतलब नहीं होता आप अगेले हो देल उस कंडीशन में इसमें क्या होते हो आप यह दो होता है जैसे से अपकी उम्मर बढ़ जाएगी साथियों जैसे आप सियाने होते हो जाएगे किसमें कि से प्रीघ आएंगे तो आपको क्या हो जाएंगे आप दो जने हो जाएंगे यानि कि जो मेन कि लोज जूड जाते हैं तक आप दियान के अए अप हो जाएंगे यहां फिल्ही परफित्त अश्क भी बात नहीं है यहां अक् нихे यह आपकी साथ आप है अपकी सादियों की हुए और यहां पर आप है और आप है आपके पास ऐसे हो जाएंगे skating कर already musology होंगे हम दो हमाड़े दू यह क्या हो सैंद्स का मातलब होता है य ci बहुत सारे चीजिएों को जोड़ देना, तो वो थे आपके किया जिसकी उधारन होजाओगा, complex की, इसकी उधारन होजाओगा, complex की, यह थे जब बहुत असान तरीका sentence को सवचने की, sentence में जो अकेले हो, simple कहला आएगा, जिसमें दो जूड़ जाए, compound कहला आएगा, हम दो, हम भारे दो complex का लाएगा.